पीस मार्श नहीं था ये भड़काओं मार्श था कि दिल्ली जो आदी बज गई है ये उसको फिर से जलाने का परियास किया जा रहा है वही का पिर्दिशा जिस पर हाई कोट ने ये कहा था कि इनके विरुदेफा यार दर्ज होना चाहिए और उसी रात उस यसका ट्रांसपर कर दिया जाता है फिर्दे उनको लेकर साथ में आया गया है इसलिए कि जो बच्ची वी दिल्ली है उसको भी जलाया जाए यह बिजली पानी फिरी कर दिया बहुत बड़ा तिर मार दिया गया जगए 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 आज के जिरिवाल जी बीजेपी की भाशा बोलने लगे हैं इसलिए ही उन्होंने जह चार्शित दाखिल करने के लिए राजसरकार ने जो आदेश दिया है इससे पहले तक के जिवाल जी जब बीजेपी की भाशा नहीं बोल रहे थे उन्होंने इसका आदेश नहीं दिया था तो यह आपको समझना पड़ेगा कि आज के जि राजनीत का है और राजनीत का महरा कनहिया को उमर कालेत इसलिए कि आने वाला समय कनहिया जी और उमर कालेत के इसंवे वह नहीं चाहते हैं कि इस परकार के लोग्डर्यबहारत क्यूंत Sumyam बिल्कुल आपने बिल्कुल सही का अभी कनहिया जी ने एक महिना जन्मन यातरा विहार पे चलाई जिसके तहट बिहार का हर एक जिला उन्होंने टच किया और 27 तारीक को एक विशाल चर्ट सभा और उन्होंने पटना के गांधी मैदानमी की जिसमें लोगों ने बता दिया कि आज कनहिया जी के विचार को मनने वाले कितने लोग हैं यह सरकार कनहिया कुमार और उनके विचा सब्सक्राइब करने का आदेश देती है यह तो किलियर और साप पता चलता है कि यह राजिदी शडियन के तयात उनको पसाया जा रहा है मैंने आपको पहले ही पताया ना कि जब से वह मिश्चा से मिले हैं उनकी भाषा जो है वह बीजेपी की बाशा हो गई है वह आज बीजेपी के साथ मिलके काम कर रहे हैं इसलिए यह जाने उनको भी राया दम कहया है कि अगर तुम मेरी भाषा नहीं बोलोगे तो फिर आग नहीं देंगे रागी एक समझ में नहीं हारी कपील मिश्चा लगातार इसे बयान बाजी से देश को इंसा फेला रहे हैं इसलिए कि आपको पता है कि केंद्र की सरकार कैधिन दिल्ली पुलिस आती है और दिल्ली पुलिस वही करेगी जो हमीं शाच आएंगे विकल्प यह है कि इसके लिए पूरी जन्ता को खुल करके इस लडाई में सहीयोग करना पड़ेगा और साथ आना पड़ेगा और अपनी आवाद जैसे शाहिन बाग के लोग जामिया के लोग बुलन कर रहे हैं हर एक सेकुलर जन्ता को अपनी आवाद बुलन करके रोट प गरीबों को दबाते रहेंगे कुछलते रहेंगे और मसलते रहेंगे अगर सही सिद्धान पर उन्होंने अपनी राजदीत की उनको नेता मानने में बिलकुल इंकार नहीं है उससे इंकार नहीं किया जा सकता है वोट तो लेके चला गिया वही बात कह रहे है न कि मुसल्मान को समझना चाहिए लोगों को पहचानना चाहिए कि नेता कौन हमारे बीच का है मगर मुसल्मान तो बीजेपी हववा बना दता है कि गर्दन काटेगा बीजेपी ऐसा कुछ नहीं था समझदारी अप्तियार करना चाहिए मुसल्मान को मुसल्मान एक जूंड बना के निकलता है ऐसा नहीं होना चाहिए था समझदारी बहुत बढ़ी चीज है सुलius内ے आपल बिलकुल ताहिर को फसा दिया टारिः कर दिया ताहिर को और यह सब जो है अन्ना-हजारे के टीम में रहके जो है समझना चाहिए था मगर नहीं समझा मुसल्मान भाई एक जमात बना के निकल लिया बीजेपी आएगा हमारा गर्दन कार देगा हुआ एक पैदा कर लिया मेडियम क्लास के लोग जा रहा है तो उसके साथ पढ़े लिखे लोग भी सट गिया एक हुआ पैदा कर दिया ऐसा कुछ नहीं समझना चाहिए था इननों वही हलतना हजारे कांग्रेस जब आएगा तो वह जागेगा भी सोड़ा है बीजेपी को बैठा के तो क्या लग रहा है शाहिनबाद को जिस तरह से खतर करने की शाजिस कर रही है और एक बार भी केजरिबाल साह हुआ थे और अज भी क्या गृपा हुआ और एकक पलिस वाले का हुआ हो गा उसके घर पे गया और मुसल्मानूं के है आशू शुक पोछनित पचास लोग मुसलमान मर गया सुनते हैं, कितने लोग जखमी है, उसका दर्द नहीं है, उसे, पुलिस वाले का दर्द है, कहें करोर रुपे उसे अपने खाते से दे दिया, विकल्प क्या है, विकल्प क्या है, हिटलर को हिटलर के जैसे जबाब देना चाहिए, और हमारा यही मानना है, कि अरब मुल्क ज से जो है, हम लोगों को अपील करना चाहिए, गुजारिस करना चाहिए, कि आप है सामने, इसका तेल बंद होगा ना, तो हिटलर पनी निकल जाएगा, एक बात बताईए, अब जो कनिया कुमार लगातार मुस्लिमों की बात कर रहा था, दलितों की बात कर रहा था, अब के से केजरिबाल ने, अचन चाहिए, और तो बिज़य पी, के सुर में सुषी मिलाने वाला है, केजरिवाल तो भीज़य पी का बी टीम है, तो उसको अभी निफसायगा तो बिहार का इलक्षन आने वाला है, यहार के जनता को जागरू कर रहा है, कोने-कोने घूम के जा रहा सभा कर रहा है उसमें उसको महेंगा पर रहा है बीजेपी को और केजरिवाल को भी महेंगा पर गिया केजरिवाल को भी महेंगा पर गिया देखा कि विहार का सीड जो है निकल जाएगा हमारे हां से तो इसको टार्गेट किया है यह जली मुसल्मानों को समझना चाहिए था कब पहचान निमापफाइब, में बहुत जादा हम मुसल्मानों के पास, इह मफाथ परस्थी जब तक रहेगा तब हमारे मुसल्मानों का यही हश्र होगा, दिनक्तों से महाँ परस्थी से उटके रहना होगा प्छेमी itself चीवें जीताया है बहुत कितने लेता है कितने जाचों के यहां से हांताद कैसा मोल यह कि अ EVERY बहुत मुत है मैं मशीन में गडबड करकर जीए गडब पाद है अपनी मसीनों पर कभजा करकर बेठावा है ऐसा ने कभी हिरा फेली हो जा और वही बात हुई ये चाहता है और केदिरिवार ना होता हुआ मसीनों पर तो अब भी कहना में ये मुगदा उठा लेता है ये मोटिव मुद्वा उठाने के बाद में और जादा परेसां करता पु ये चाहिए ये हमें आपसमें लडवा रहा है ये है वह उनकी सरकार है को गुनाव कर नहीं हिए अब यहीं जैनियों में इससाया आईशी घोष्ट को पर उसी का सरपड़ा उसी को पर आप लिए हुए उनी को पर पर ख़लत करा जा रहा है सरकार की जो अपनी मर्दी चारी वो कर रही है अब जज्मेंन दे गया था उन्होंने रभी जो दिया तो अब उनको ट्रांसफर कर दिया जो सच्चाई बोल ले उसका ट्रांसफर ओर रहा है अधर मुसल्मान को हिंडु हो पिर से जलाने का पर्यास किया जा रहा है वही का पिर्दिशा जिस पर हाई कोट ने ये कहा था कि इनके विरुदेफ आयार दर्ज होना चाहिए और उसी रात उज्यस्ट का ट्रांसपर कर दिया जाता है फिर थे उनको लेके साथ में आया गिया इसलिए कि जो बच्छी वी दिल्ली है उसको भी जलाया जाया उसका पर आरश नहीं है ये केवल दिखावा है